लखनऊ से आजमगढ़ होते हुए गाजीपुर को जाने वाले निर्माणाधीन पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के कार्य की प्रगति का जायजा लेने आज उत्तर प्रदेश के औद्योगिक विकास मंत्री सतीश महाना व मुख्य कार्यपालक अधिकारी प्रमुख सचिव गृह अवनीश अवस्थी और प्रमुख सचिव औद्योगिक विकास अरविंद कुमार भी मौजूद रहे। आजमगढ़ के किशुनदासपुर स्थित पैकेज-6 के मुख्यालय पर मंत्री और अधिकारियों ने प्रशासन के साथ बैठक की और कार्य प्रगति का जायजा लिया। समीक्षा के दौरान जानकारी दी गई कि करीब 90% काम पूरा हो चुका है। अधिकारियों व मंत्री ने कार्य की गुणवत्ता से किसी भी प्रकार के समझौते न करने और जो भी अधूरे कार्य हैं उसको वरीयता देते हुए जल्द से जल्द पूरा करने की हिदायत दी। इस दौरान फ्लाईओवर और मिट्टी को लेकर भी जानकारी दी गई। राजकीय हेलीकॉप्टर से सुल्तानपुर से आजमगढ़ पहुंचे मंत्री व अधिकारी करीब आधा घंटा रहकर सड़क निर्माण कार्यों का जायजा लिए और अधिकारियों के साथ बैठक के बाद मऊ के लिए रवाना हो गए। मंत्री सतीश महाना ने बताया कि 90% कार्य पूरा होने के कारण उम्मीद की जा रही है कि 30 जून से 10 जुलाई के बीच तक कार्य पूरा हो जाएगा और इसके बाद इस रोड का शुभारंभ किया जाएगा। यह पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए लाइफलाइन साबित होगा। रोड के किनारे औद्योगिक कॉरिडोर भी बनाया जाएगा, जिससे यहाँ के निवासी जो उद्योग लगाना चाहते हैं उनको अन्य प्रदेशों में जाने की जरूरत न पड़े और बाहर से भी कोई अगर आना चाहे तो उसको भी आसानी से यहाँ काम मिल जाए। गौरतलब है कि प्रदेश सरकार की इस महत्वाकांक्षी रोड योजना के शुभारंभ होने को लेकर करीब एक वर्ष से अटकलें लग रही थी, लेकिन कोरोना महामारी के चलते रोड के निर्माण में कई बार व्यवधान उत्पन्न हुआ, जिससे इस रोड के मुकम्मल होने की तारीखें लगातार बढ़ती रहीं। कई बार खुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आजमगढ़ आए और उन्होंने कार्यों की समीक्षा की। 341 किलोमीटर के 7 जिलों को जोड़ने वाले इस रोड से माना जा रहा है कि पूर्वांचल के विकास की यह रीढ़ साबित होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्ष 2017 में इस योजना का शिलान्यास आजमगढ़ में आकर किया था।
पूर्वांचल एक्सप्रेस अपने निर्धारित समय से काफ़ी पहले पूरा होने का संकल्प माननीय मोदी जी के नेतृत्व वाली सरकार में हमारे माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी जी ने आदेश दिया। आज हम इसके इंस्पेक्शन पर हैं। मुझे इस बात को कहते हुए प्रसन्नता हो रही है कि इस महीने एंड तक, जून तक हमारा पूरा कैरेज वे चालू हो जाएगा और हम लखनऊ से लेकर आजमगढ़ तक ये पूरी की पूरी सड़क बन जाएगी। उसमें जो थोड़ा बहुत कठिनाई या थोड़े बहुत काम कोविड की वजह से डिले हुए थे, हम उनको भी हर हालत में जुलाई में मतलब 10 जुलाई तक उसको पूरा कर लेंगे। यहाँ की आर्थिक अर्थव्यवस्था के लिए, यहाँ के लोगों के उत्थान के लिए, यहाँ की प्रगति के लिए। मुझे इस बात को प्रसन्नता है कि आज जहाँ भी हम लोगों ने इंस्पेक्शन किया, गुणवत्ता के साथ और समय के पूर्व अधिकतर क्षेत्रों में काम हमें होता हुआ दिखाई पड़ा। जल्दी ही इसका शुभारंभ माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा या उनके द्वारा निर्धारित समय के स्थानों के ऊपर यहाँ भी हमने बैठक करके इस बात को ये कहा कि जहाँ पर भी इंटरचेंजेस हैं, जहाँ पर लोग चढ़ते हैं या उतरते हैं पूरे एक्सप्रेस हाईवे पर, उसके आसपास ज़मीन चिन्हित कर ली जाए और वो वहाँ पर हम इंडस्ट्री स्थापित करेंगे। क्योंकि अगर किसी ने आज दिल्ली से भी और लखनऊ से भी, फॉर उदाहरण के लिए दिल्ली से किसी ने यहाँ पर इंडस्ट्री लगानी है, वो यहाँ पर 7-8 घंटे के अंतर्गत आ सकता है। और एक्सप्रेस हाईवे के किनारे और इस क्षेत्र में भी जो लोग इंडस्ट्री लगाने के लिए यहाँ से बाहर जाते थे, जो यहाँ पर आवश्यकताएं हैं उसके लिए दूसरी जगह जाकर देखते थे, मुझे लगता है कि अब वो उनको उनकी जो ज़मीन की खोज है, जो इंडस्ट्री से सुविधाओं की खोज है, अब उनको अपने ही ज़िले में मिल जाएगी और इस एक्सप्रेस वे के किनारे मिलेगी।
सर, कितना परसेंट काम लगभग पूरा हो चुका है?
मैं कहूँगा 90% से ज़्यादा काम पूरा ओवरऑल अगर लिया जाए पूरे एक्सप्रेस वे के ऊपर तो 90% से ज़्यादा काम पूरा हो
सर, अप्रैल में इसका उद्घाटन माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा होना था, लेकिन कोविड की वजह से नहीं हो सका।
और कोविड की वजह से नहीं हो सका, क्योंकि कोविड हमको मालूम है कि पिछले वर्ष भी कोविड ने थोड़ा सा नुकसान किया था, अभी भी नुकसान किया, लेकिन फिर भी जैसे मैंने प्रारंभ किया था वो निर्धारित समय से 6 महीने से पहले ये काम पूरा।
जी।
CIB India news की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।